सिलिगोडी में इशन हाईवेट 2 पर दुर घटना में दो लोग गंभी रुप से घायल खोरी बाड़ी में इशन हाइवे 2 पर सड़क दूर घटना में दो लोग गंबी रुप से घायल हो गए है जानकारी मिले की एक कार अनियंतरी थोकर डिवाइडर से टक्रा गई घटना में दो लोग घायल हो गए है ये घटना भारत नेपाल सीमा के पास खोरी बाड़ी में पानी टंकी के पास फ्लाय ओबर पर हुई मालूमों की नेपाल नंबर की एक कार सिलिगुडी से नेपाल जा रही थी कार की गती तेज होने के कारण ड्राइवर नियंतरन खो बैठा और कार फ्लाय ओबर की डिवाइडर से टकरा गई कार का अगला हिस्सा मुड़ गया घटना में दो लोग घायल हो गए है बाद में स्ताने लोगों ने उन्हें बचाया और घायलों को नकसलबाड़ी अस्पताल पहुचाया खबर पाकर खोड़ी बाड़ी थाना पुलीस और खोड़ी बाड़ी ट्राफिक पुलीस मौके पर पहुची पुलीस पुरे घटना की जांच में जुट गई है कोन जाएगा एड़ा पानी टेंगे फ्लाएगा अपना नाम आरोटी जाएगा